रूस और यूक्रेन के बीच भीषण जंग आज छठे दिन भी जारी है और इस बीच यूक्रेन में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए लगातार ऑपरेशन गंगा चलाया जा रहा है और मंगलवार सुबह एयर इंडिया की सातवीं फ्लाइट एक सौ बयासी भारतीय नागरिकों को लेकर रोमानिया के बुखारेस्ट से मुंबई पहुंची। वहीं जानकारी के मुताबिक एयर इंडिया के विमान मुंबई एयरपोर्ट पर पहुंची, जहां इन भारतीय नागरिकों का केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने स्वागत किया। और इसके अलावा आपको बता दें कि बीते दिन बुडापेस्ट से छठी फ्लाइट 240 भारतीय नागरिकों को लेकर दिल्ली पहुंची थी, जिसकी जानकारी विदेश मंत्री एस जयशंकर ने दी और उन्होंने ट्वीट कर कहा कि बुडापेस्ट से छठी ऑपरेशन गंगा उड़ान और 240 भारतीय नागरिकों की दिल्ली वापसी हुई है और निकासी के प्रयास सतत सरकार के इस ऑपरेशन के तहत अब तक 1100 से ज़्यादा भारतीयों को भारत वापस लाया जा चुका है। वहीं सरकार ने एक और अहम फैसला लेते हुए यूक्रेन के पड़ोसी देशों में चार केंद्रीय मंत्रियों को भेजने का निर्णय लिया है और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, किरण रिजिजू, वी के सिंह और हरदीप सिंह पुरी को भारतीयों की मदद की जिम्मेदारी दी गई। और वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया रोमानिया और मोल्दोवा, किरण रिजिजू स्लोवाकिया, हरदीप सिंह पुरी हंगरी और जनरल वी के सिंह पोलैंड जाएंगे। चीन के तमाम विरोध, चेतावनी और हस्तक्षेप के बावजूद नेपाल की सत्ताधारी गठबंधन ने अमेरिकी सहयोगी वाली परियोजना एमसीसी को संसद से पास करने का निर्णय कर लिया है और सुबह सत्तारूढ़ गठबंधन की बैठक में एमसीसी पारित करने के साथ ही व्याख्यात्मक टिप्पणी को भी सदन से पारित कराने का फैसला लिया गया। और रविवार दोपहर तक शुरू हो रही संसद की कार्रवाई में 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर के आर्थिक सहयोग संबंधी एमसीसी परियोजना पर बहस करने और आज ही मतदान कर उसे पारित करने का फैसला लिया गया। और अमेरिका ने इस परियोजना को हर हाल में 28 फरवरी तक संसद से पास करने का अल्टीमेटम दिया था। और वहीं अल्टीमेटम के एक दिन पहले सत्ताधारी गठबंधन में नाटकीय ढंग से आए परिवर्तन के बाद इस परियोजना को संसद से स्वीकृति करने पर सहमति बनी है। दरअसल प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउवा के नेतृत्व में रहे गठबंधन के दो प्रमुख घटक दल माओवादी और एकीकृत समाजवादी पार्टी शुरू से ही इस बात पर अड़ी थी कि एमसीसी नेपाल के हित में नहीं है और ये राष्ट्रघाती समझौता है और इसको स्वीकार नहीं करना चाहिए। और वहीं ये भी माना जा रहा है कि इन दोनों दलों के विरोध के पीछे चीन का दबाव काम कर रहा था। दरअसल चीन ने खुलेआम नेपाल को एमसीसी नहीं स्वीकारने के लिए नेपाली राजनीतिक दलों पर दबाव डाला था और चीन का ये तर्क था कि एमसीसी के जरिए नेपाल में अपनी सैन्य उपस्थिति बढ़ाएगा और वहां से तिब्बत के जरिए चीन को अस्थिर करने की कोशिश कर सकता है और इसको लेकर चीन की सरकारी मीडिया के जरिए लगातार आपत्ति जताई जाने लगी।
रूस और यूक्रेन के बीच इस वक्त भीषण युद्ध जारी है और रूसी सेना लगातार यूक्रेन में कई शहरों में लगातार मिसाइलों से हमले कर रही है और यूक्रेन दुनिया से मदद की गुहार भी लगा रही है। और इस बीच जापान के अरबपति हिरोशी मिकतानी ने रविवार को कहा कि रूस का यूक्रेन पर आक्रमण लोकतंत्र के लिए एक चुनौती है और उन्होंने यूक्रेन सरकार को 8.7 मिलियन डॉलर यानी कि करीब पैंसठ करोड़ रुपए दान करने का फैसला किया है। और मिकतानी ने कहा कि उन्होंने 2019 में कीव का दौरा किया था और राष्ट्रपति से मुलाकात भी की थी। और ई कॉमर्स की दिग्गज कंपनी राकुटेन के संस्थापक मिकतानी ने यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को संबोधित एक पत्र में कहा कि दान यूक्रेन में हिंसा के शिकार लोगों की मदद करने के लिए मानवीय गतिविधियों के लिए किया जाएगा और मेरे विचार आपके और यूक्रेन के लोगों के साथ हैं और मेरा मानना है कि एक शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक यूक्रेन को अन्यायपूर्ण बल से रोकना लोकतंत्र के लिए एक चुनौती है। और जापानी अरबपति ने कहा कि मुझे पूरी उम्मीद है कि रूस और यूक्रेन इस मुद्दे को शांति से सुलझा सकते हैं और यूक्रेन के लोगों को जल्द से जल्द शांति मिल सकती है। और वहीं दुनिया भर के लोग और संगठन युद्ध का संगठन झेल रहे हैं, यूक्रेन की मदद के लिए दान भी करें। और रूस के आक्रमण के बाद दुनिया भर के देशों ने उस पर वित्तीय प्रतिबंध भी लगा दिए। हालाँकि रूस पर इसका कोई दबाव नजर नहीं आ रहा। वहीं जापानी सरकार ने भी रूस पर प्रतिबंधों की घोषणा की है। वहीं उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कई जिलों का दौरा करेंगे और वहीं बलरामपुर जिले में आयोजित दो जनसभाओं को संबोधित करेंगे और वहीं तुलसीपुर के स्वतंत्र भारत इंटर कॉलेज में भी सभा करेंगे और इसके बाद खरदौरी में एक जनसभा कर वोट करने की भी अपील करेंगे। और वहीं आपको बता दें कि महाराजगंज में भी आज सीएम योगी आदित्यनाथ जनसभा करने वाले और इसके अलावा पनियारा के परतवाल में भी सीएम योगी आदित्यनाथ की एक जनसभा है और इसके अलावा सिद्धार्थनगर में भी सीएम योगी आदित्यनाथ आज दौरा करेंगे और इसके अलावा कपिलवस्तु और डुमरियागंज विधानसभा में भी सीएम योगी आदित्यनाथ की जनसभा है। और इससे पहले सीएम योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर में जनसभा कर विपक्ष पर जमकर निशाना साधा था। उन्होंने कहा कि 2017 से पहले बिजली मिलती थी क्या और यूपी में माफिया गुंडे परेशान करते थे और वहीं माफियाओं का इलाज हमने खोज निकाला। पहले गरीबों का हक हड़पा जाता था। और सीएम योगी आदित्यनाथ ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि यूपी में पांचवें चरण का मतदान हुआ और यूपी में हम 300 से ज़्यादा सीटें जीतेंगे। और वहीं भारतीय जनता पार्टी विकास के लिए समर्पित है और पहले गरीबों का हक हड़पा जाता था और आज यूपी में बिना भेदभाव के लोगों को अधिकार मिलता है और वहीं बिजली भी मिल रही है। और इससे पहले सीएम योगी ने अंबेडकर नगर में जनसभा की और मुख्यमंत्री ने यहां पर समाजवादी पार्टी पर ताबड़तोड़ कई हमले बोले और सीएम योगी ने कहा कि सपा सैफई सिर्फ खानदान का विकास चाहती है और उनका नारा सब कुछ सैफई परिवार को मिले। और सपा ने राम भक्तों का अपमान किया और सपा सरकार में दंगे हुआ करते थे और दंगे होते गए और यूपी बदनाम होता गया। और वहीं अपने संबोधन में सीएम ने आगे कहा कि आज हनुमान जी की गदा लेकर घूम रहे और उनका नारा सबका साथ सैफई परिवार का विकास है और ये कथित समाजवादी लोग हैं। उपलब्धियां गिनाते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि 2017 के पहले बिजली नहीं मिलती थी और यूपी में आज कोई भेदभाव नहीं हो रहा।